Hi, Welcome, Science की मेरी सीरीज में आजके लेक्षर का टॉपिक है Big Bang Big Bang इस बात की थियोरी है, Basically कि युनिवर्स की शुरुवात कैसे हुई थी पिछली एक सेंचुरी में Science ने बहुत तरक्की की है इस बारे में जानने में कि युनिवर्स कैसे वर्क करता है और universe की शुरुवात कैसे होई थी और big bang जो theory उभर कराई है वो है रात में जब आप सेतारे देखते हो तो बहुत सारे सेतारे देखते हैं in fact ऐसा कहा जाता है कि अंगिनत तारे हैं आस्मान में लेकिन सचाई है कि कितनी भी dark night हो आप आस्मान में 1000, 2000, 3000 से ज़्यादा सितारे नहीं देख सकते इसका मतलब यह नहीं है कि आस्मान में सितारे कम है in fact आस्मान में जो है 10 की power 22 यानि की 10 करोड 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 सितारे हैं यह सितारे क्या आस्मान में randomly scattered है जैसा देखने में लगता है ऐसा नहीं है यह सितारे जो है असमान में randomly scattered नहीं है बलकि सितारे जो हैं वो clusters में हैं मतलब खूब सारे सितारे एक cluster में होंगे फिर खूब सारी खाली space फिर खूब सारे सितारे cluster में होंगे इस तरह से scattered हैं और इन clusters को हम galaxies कहते हैं, हमारा सितारा सूरज, जो की एक star है, वो भी एक galaxy का part है, जो की है milky way, जो की अगर आप किसी गाउं में जाएं, जहां light pollution से दूर हो, या पहाड़ों में जाएं, और हाँ अगर आप देखेंगे, तो एक white band देखेगा, जैसा की इस photo में देख रहा है, और वो हमारी galaxy है, milky way, लेकिन हम यह सब कैसे जानते हैं, यह इसका काफी सारा श्रे जाता है, एडविन हबल को, जिन्होंने ना कि यह देखाया कि हमारी galaxy, एक लौती galaxy नहीं है, और भी कई सारी galaxy है, और साथी साथ उन्होंने यह भी दिखाया है, compute किया कि वो galaxies कितनी दूर गैलक्सी का डिस्टेंस भी ना पा, यह एडविन हबल की फोटो है, 1889 में एडविन हबल पैदा हुए थे, और 1925 में उन्होंने मांट विल्सन में अब्जर्वेटरी थी वहाँ पर और उसमें सबसे बड़ा टेलिस्कोप था, वहाँ पर एस एन एस्ट्रोनोमर जोइन किय और एक चीज जो जिस पर उन्होंने काम किया था वो यही कि गैलक्सी का डिस्टेंस निकाले, तेकिन क्वेश्चन यह है कि how do you compute distance to a galaxy, आप कैसे घर में बैठे बैठे गैलक्सी का डिस्टेंस निकालोगे, कैसे कोई निकालता है, तो उसका जवाब यह है कि पहले हम यह बात हमने पहले भी एक लेक्शर में की थी, जब धर्ती सूरज का चक्कर लगाती है, तो धर्ती जो है, मतलब जो है चेंज होती है, और चेंज होने की वज़े से जो स्टार है, उसकी relative position, background में चेंज होती हुई दिखेगी, मानलो आपका अंगुठा है, भई पैरलेक्स ही ह होता है कि कोई पास वाली चीज अगर आप मूव करते हो, तो दूर वाली चीज के frame of reference में पास वाली चीज मूव होती हुई दिखाई देती है, तो स्टार पैरलेक्स की मदद से स्टार में कितना apparent change आया है धर्ती के orbit में, उससे हम near a star का distance निकाल सकते है, जितना पास होगा स स्टार उतना ही उसका parallax होगा, जितना दूर होगा उतना ही कम होगा, in fact जो तारे बहुत दूर होगे, जो और galaxies में होगे उनमें parallax नहीं देखेगा इतना, इसकी मदद से हम दूर के सितारों का distance नहीं निकाल सकते, दूर के stars का distance निकालने के लिए हम indirect technique निकालते हैं, और व उनका चमकना किस बात पर depend करेगा, एक ही है कि वो कितनी light emit करेंगे, जितनी जादा वो light emit करेंगे, जैसे हम luminosity कहते हैं, उतना जादा वो चमकेंगे, दूसरा ही है कि उनका distance कितना है, अगर वो जादा दूर होंगे तो उनकी luminosity जो है, उनकी जो brightness दिखेगी, वो कम स्टार हैं, उनका distance हमने निकाल लिया, क्योंकि अपरलेक्स है, और उनकी brightness कितनी है, वो हम देख के बता सकते हैं, तो हम बता सकते हैं कि luminosity कितनी light वो star emit करता है, जो पास है हमारे, हम तरह सकते हैं, for example, कि सूरज कितनी light emit करता है, लेकिन जो star दूर है, उनका बारे में हम क्य क्या कह सकते हैं, वो देखते हैं, देखो, ये scientist ने realize कि कि कुछ particular stars जो होते हैं, उनकी luminosity हमेशा same होती है, मतलब वो उतनी light emit करने हैं, तो ये assumption भी kind of reasonable है मानना, कि S type के star अगर किसी और galaxy में होंगे, तो वो भी same light emit करेंगे, तो अगर हम ये मानने कि जो बहुत दूर stars हैं, औ और वो stars उतनी light emit कर रहे हैं, तो हमें उनकी luminosity पता है, और हमें पता है कि वो कितना चमकते हैं, तो ये indirect measure से हम उनका distance भी निकाल सकते हैं, एडविन हबल ने इस method को लगा कर खूप सारे different stars का distance निकाला, और in fact, अगर तुम एक star का distance निकालोगे, बहुत दूर है वो star, उसका distance निकाल लिया, और फिर तुम उसके पास वाले एक और star का distance निकालोगे, और वो अगर मानलो सेम आए, अगर खूप सारे stars जो आसपास हैं, उनका distance अगर सेम आए, तो इसका मतलब क्या है, कि वो जो है, एक cluster में है, और मानलो एक आएगी, है ना, x दूर, और कोई एक और star x दूर है, तो वो cluster में है, फिर एक आए, 2x दूर, और उसके आसपास वाले stars भी 2x दूर है, तो वो एक और galaxy में, तो ये जो distance होगा उन stars का, उन आसपास वाले stars का, वो galaxy का distance हो जाएगा, इस galaxy का distance इतना दूर होगा, कि आसपास में stars का थोड़ा बहुत जो variation होगा, वो that will not matter, क्योंकि वो distance बहुत कम होगा, compared to जो यहां से उस galaxy का distance होगा, सोचो ये कितनी बड़ी intellectual leap होगी, एडविन हबल ने इस method को use करके, 9 different galaxies का distance निकाला था, और मैं believe नहीं कर पाता कि इसने कितना दूर हमको ला दिया होगा, एक time था, सिर्फ 2000 साल पहले, जो कि अर्थ की millions और billion years की evolutionary cycle में कुछ भी नहीं होता, 2000 साल पहले Aristotle और टॉलमी सोचते थे कि धर्ती जो है, अर्थ यूनिवर्स का center है और उसके आगे सब चक्कल लगाता है, और अब हमारी अर्थ जो है एक बहुती ordinary planet थी, जो कि एक बहुती ordinary star का चक्कल लगा रही थी, जो ordinary star एक बहुती ordinary galaxy मिलकी व जहानी खतम नहीं हो जाती, एक और बहुती interesting बात जो, जो Edwin Hubble ने note की, वो हम बात करते हो उसकी, जब तुम किसी भी star से आने वाली light को देखते हो, और उसे prism से पास करते हो, Newton ने दिखाया था कि तो white light को prism से पास करते हो, तो उसका spectrum बन जाता है, विब ग्योर, violet से लेकर red तक optical spectrum होता है, तो तुम stars से आने वाली light भी उनका spectrum निकाल सकते हो, लेकिन stars में क्या होगा कि कुछ certain elements होंगे, मानलो, मानलो एक star में hydrogen atom है, और मानलो वो green light absorb कर लेता है, ठीक है, तो तुम जब spectrum देखोगे, तो पाऊगे कि green light बहुत कम है, green light में कला-कला आ रहा है, तो इन absorption patterns है, तुम ये भी निकाल सकते हो, कि उस star में कौन से chemical elements हो सकते है, उसका composition कैसा है, और जब खूब सारे stars का, एक galaxy के सारे stars का स्पेक्टरम देखोगे, तो तुम पाऊगे कि भाई, पूरा spectrum है, लेकिन कहीं कहीं पर absorption lines आ रही है, क्योंकि उस galaxy में कुछ सेतारे हैं, जो particular ला absorb कर लेते हैं, so on and so forth, Erwin Hubble ने दो particular pattern ही है, एक अपनी galaxy में redshifted pattern, sorry, galaxy के spectrum लिया, और एक और galaxy का pattern लिया, देखने में वो बिलकुल एक जैसे थे, बस इतना था कि जो दूसरी galaxy का pattern था, वो थोड़ा सा redshifted था, थोड़ा सा redshifted, absorption pattern एकदम से थे, लेकिन lines थोड़ी सी लाल कलर की तरफ shifted दी, इसका क्या मतलब है, ये समझने के लिए हमें बात करनी पड़ेगी, Doppler effect की, Christian Doppler, जोगी 1803 में पैदा हुए थे, उनके नाम पर Doppler effect दिया जाता है, Doppler effect बेसिकली ये होता है, और हम इसे रोज मर रहा है, जिनकी में भी सूचते हैं, जब मान लो train आ रही हो, तो आते समय उसकी train बहुत high frequency पर होती है, और जाते समय लो frequency पर होती है, और इसी तरह sound waves में ये phenomena होता है, होता ही है कि मान लो कोई गाली चलते हुए आ रही है, तो एक तरह visualize करने का जोगी इस animation में दिखाया है, कि गाली चलते हुए आ रही है, तो जो wave वो emit कर रही है, और तुम observer हो मान लो, तो ये गाली चलते हुए आ रही है, तो जो wave, apparent wave तुम्हें देखेगी उसकी wavelength चोटी होगी, wavelength चोटी होगी मतलब frequency बड़ी होगी, ये एक rough तरीका है explain करने का, light में भी यही phenomenon होता है, अगर कोई light source मान लो yellow color की light emit करता है, और अगर वो तुम्हारी तर पर होगी, और इसी तरह अगर वो light source पीछे जा रहा होगा, तो जो wave होगी वो lower frequency पर होगी, तो lower frequency लाल color की तरफ होती है, blue और violet जो है higher frequency की तरफ होती है, तो तुम देखोगे कि कोई भी अगर yellow color का source है, वो अगर तुम्हारी तरफ बहुत जोर से आए, तो उसकी light blue color की होता है, कि दूर जाने वाली चीज़े है, light source अगर दूर जा रहा हो, तो इसकी color लाल की तरफ shift होगा, इसका तो मतलब एक ही हो सकता है, कि जो galaxies है, वो हमसे दूर जा रही है, मतलब जो universe है, वो expand हो रहा है, और in fact, जो है, एडविन हबल ने एक और surprising result 1929 में पब्रिश किया, वो यह कि redshift जो pattern थे, वो random नहीं थे, जितनी दूर कोई galaxy थी, उतना ज़्यादा उसका redshift था, कोई galaxy पास है, उसका redshift मान लो इतना है, कोई galaxy दूर है, तो उसका redshift जितना ज़्यादा था, in fact, जो redshift था, वो linearly proportional था distance से, और Hubble नहीं यह lobby दिया कि velocity is equal to h0 into d, h0 Hubble's constant है, और velocity जो जो, जिस velocity से galaxies एक दूसरे से दूर भाग रही है, वो linearly proportional है, distance के, जितना ज़्यादा distance, उतना ज़्यादा velocity, universe expand कर रहा है, इस, इस खोज को हम बोल सकते हैं, कि 20th century की, जो है, काफी बड़ी, और या फिर सबसे बड़ी खोज थी, arguably, यहाँ से हम बात करते हैं, big bang theory की, हमने य बात कर ली, कि भाई, जो है, galaxies एक दूसरे से दूर जा रही है, जैसे जैसे time भल रहा है, जो है, universe expand कर रहा है, और galaxies एक दूसरे से दूर जा रही है, सबोज हम घड़ी को पीछे कर दें, TV की तरह, तो इस से क्या पता चलेगा, कि galaxies जो हैं, वो एक समय में बहुत पास रही हो होगी, और अगर हम time को और पास कर दें, तो क्या कभी ऐसा होगा, कि ये सारी galaxies बहुत पास पास होगी, और अगर और टाइम में पीछे जाएं, तो क्या होगा, ये theory की matter एक समय पे इतना ज्यादा dense था, कि वो almost एक atom के अंदर आ जाता था, ये theory 1927 पे पब्लिश किती, जो की दो साल पहले था, Hubble के result पॉब्लिश करने से पहले, और केवल theory of relativity, general theory of relativity यूज करते हुए, लमातर नहीं ये theory प्रपोस किती, general theory of relativity जो आइंस्टाइन किया, वो भी हम जल्दी ही बात करेंगे उसकी, बिग बैंक ठीओरी के इस आपसे, जो है, matter बहुती होट स्टेट से, काफी टाइम पहले, 13.8 billion साल पहले, matter बहुती छोटे dense condensed state में था, और फिर एक बहुत बड़े explosion में, bang, जो है, universe ने expand करना चालू किया, और बहुती होट स्टेट से धीरे-धीरे cool down होके, फिर matter बना, galaxies ब बने, planets बने, और it continues to expand today, कई लोगों को, जो है, यह थियोरी उतनी पसंद नहीं आई, और उनके revolutionary, उसके opposite एक थियोरी है, study state थियोरी, study state थियोरी में, जो है, इस बात का fact आता है कि, काफी टाइम से, इनसान का यह belief राए, कि universe, जो है, वो static है, इनसान एक ऐसा जीवन प्रानी है, जो इसकी की death होती है, in fact, हर living being की death होती है, तो शायद हम इस बात में अपने आपको solace पाते हैं, कि, चलो, हमारी death हो जाएगी, we will pass on, but at least universe will be here, universe यहीं रहेगा, universe हमेशा से यहीं था, universe constant है, शायद यह thought में please करता है, even Einstein, जो है, यह believe करता था, कि large scale पर universe, जो है, similar होता है, और space और time में similar है, और Aristotle का भी यहीं मानना था, steady state theory यह कहती है, कि big bang theory की opposite होती है, और वो यह कहती है, कि matter जो है, वो, जैसे-जैसे matter expand करता है, वैसे-वैसे centers में और matter बनता जाता है, और जो universe है, वो large scale पर एक जैसा दिखता है, जो है, time में भी और space में भी, यानि कि अगर आप universe में कहीं भी किसी भी समय जाएं, चाहें आज से 1000 साल पहले, चाहें million साल पहले, या million साल बाद, या फिर आप universe में कहीं भी हो चाहें, धरती पे हो चाहें, किसी और galaxy में हो, इससे matter नहीं करेगा, अगर आप कहीं भी observation लेंगे, किसी और star की, तो universe large scale पर एक जैसा दिखाई देगा, यह steady state theory है, और in fact, कोई ऐसा genesis नहीं हुआ था, कोई 13.8 billion साल पहले, start नहीं हुआ था, हम infinite time तक रहेगा, यह study state theory है, लेकिन question यह है, कि कौन सी theory है, हम मैं से माने, answer यह है, कि हम scientist है, हमें scientific way यूज करना चाहिए, और scientific way क्या है, कोई भी अच्छी scientific theory वो होती है, जो कि definite prediction दे, जिनको कि तुम observation से falsify कर सको, मैं पहले भी बात की थी कि, astrology, जो है, जोतिश विद्धिया इसलिए science नहीं है, क्यों, क्योंकि तुम उसे, उस वो कोई definite prediction नहीं देती है, और अगर definite prediction देगी, तो उसे falsify किया जा सकता है, observation से, तो एक prediction जो big bang theory की होती है, वो है cosmic microwave background radiation, इसका मानना यह है, इस prediction का मानना यह है, कि अगर universe बहुत condensed और hot state से originate हुआ है, तो उस समें बहुत सारी microwave radiation generate हुई होगी, जो कि हम आज भी detect कर सकते हैं, और सुन सकते हैं, तो 1965 में बहुती amazing बात हुई, कि दो American scientists, New Jersey, New York के पास, Arno Panzeis और Robert Wilson, Bell Laboratory में काम कर रहे थे, और वो एक, ऐसे device पर काम कर रहे थे, यह उनका antenna था, जो कि microwave detect करता था, बहुती sensitive microwave detector पर काम कर रहे थे, उनक परपस जो है, यह CMB discover करना नहीं था, उनका परपस जो है, इंटरनेट और telephone के लिए काम करना था, अब हुआ यह कि उनका जो यह equipment था, वो बहुत sensitive था, और वो जो है, जितनी वो noise expect करते थे, उससे काफी ज्यादा noise वो catch कर रहा था, तो शुरू में तो उन्हें लगा कि उन उन्होंने notice किया कि noise आए जा रही है, आए जा रही है, in fact, वो noise जो है, दिन में भी same है, रात में भी same है, उसका sun से कोई लेना देना नहीं है, उसे चाहें तुम atmosphere में उपर point करो, चाहें horizon की तरफ point करो, जो है same noise disturbance है, इसका मतलब वो atmosphere से भी नहीं आ रही, क्योंकि कोई अग atmosphere चलना पड़ता है, और horizon पर point करने पर जादा disturbance होता है, क्योंकि जादा atmosphere करना पड़ता है, similarly, ये noise हर महीने same थी, जनवरी में भी same थी, और मार्च में भी same थी, या December में भी same थी, मतलब इसका कोई लेना देना नहीं था, कि धर्ती जो है, सूरज के चकर जब लगाती है, त और ये one of the biggest discoveries है, 21st century की, ये discovery इतनी बड़ी है, कि उससे में बहुत strong debate थी, scientist के बीच, Big Bang Theory और study state theory के बीच, लेकिन इस discovery ने, जो है, scientist को convert कर दिया, Big Bang Theory में मानने में, और इन दो scientist को इसके लिए Nobel Prize भी मिला, Big Bang Theory की एक और prediction ये है, कि जो lighter elements होंगे, वो abundance में होंगे, जैसे कि hydrogen और helium, ऐसा मानना है कि universe जब बहुत condensed state से चालू हुआ, तो पहले धीरे-धीरे तो cool down हुआ, तीन मिनट के अंदर, 10 की power 9 Kelvin उसका temperature हो पाया, और cool down हुआ, and it continues to cool down, आज भी, तो जब matter cool down हुआ, तो धीरे-धीरे पहले hydrogen बनना चालू हुआ, फिर जो है, उससे heavier element, उस hydrogen combine होकर helium बना helium और combine होकर और heavier elements बने तो क्योंकि पहले सबसे पहले hydrogen बनाता तो hydrogen सबसे ज़्यादा होना चाहिए, फिर उससे कम helium और बाकी elements और कम होने चाहिए, in fact और ये true है, कि हमारे universe में आज by mass 73% hydrogen है, 25% helium और केवल 2% बाकी heavier elements है, तो lighter elements की abundance भी big bang explain करता है, conclude करते हुए, पिछली एक century में हमने बहुत huge advancements करे हैं अपने universe की understanding में, जो है, सितारे जो है night sky में वो galaxies में clusters हैं, और दासमान में billions of galaxies हैं, और हर galaxy में billions of stars हैं, और जो universe है वो expand कर रहा है, और it continues to expand, और 13.8 साल पहले universe की शुरुआत हुई थी big bang में, in fact, September 25, 2012 को NASA नहीं ये image release करी थी, जो की space में हमारा सबसे दूर का view है आज तक, और ये बहुत ही छोटे portion में है, मतलब चन्रमा से भी छोटे portion of space में, Hubble telescope को बहुत देर तक रखा गया था, तो ये image मिली थी, जिससे की extreme deep field image कहते हैं, इसमें तुम देख सकते हो, galaxies billions of साल पुरा पहले चली होंगी वहां से, जब यहां से light चली होगी, तब धर्ती पे dinosaurs का राज होगा, और आज हम इनने देख रहे हैं, anyways, अगर universe की शुरुवात होई थी, इस पर हम विचार करते हैं, तो ये भी question बनता है कि क्या universe का भी कभी end होगा, scientific belief इस पर ये है कि हाँ universe का भी end होग और universe का end होगा, big freeze में, universe continues to cool down, और जो है, जो temperature होगा, वो absolutely, asymptotically, zero की दरफ जा रहा है, धीरे धीरे सारे stars बुच जाएंगे, और जो है, cool down हो जाएगा universe, बट आपको चिंता करने की जरुवत नहीं है, उससे काफी पहले, काफी दिन पहले, हमारा star सूरज ही बुच चुपा जो होगा, तक यू.